उत्तर प्रदेश के हर्दोई में आर्पी एफ ने एक संदिक परस्तितियों में बैचे यूवक को गिरफ्तार किया है हर्दोई के आर्पी एफ इंचार्ज धरमवीर ने बताया कि पकड़ा गया गत्ती काफी नशे में था और उल जलूल हर्कत कर रहा था इसी को देखते हुए उसको हिरासत में ले लिया गया और उससे कड़ाई से पूच्टाच की गई इस दोरान उसके पास से पोने तीन किलो सोने की इच बरामत की गई हलाकि आरपीएफ अधिकारी बरामत पीली धातू के विशे में अधिकारिक रूप से सोना नहीं बता रहे हैं लेकिन इतना कहा कि आरोपित की पूच्टाच में वह सोना होने की बात कबूर रहा है पूस्ताच में आरोपित ने बताया कि वह लखनव में किसी अधिकारी के यहां खाना बनाने का कारी करता है उसके तलाश की गई तो तलाशी के दोरान यह बरामदगी हुई आरपिएफ अधिकारियों ने कस्टम को सुचित कर दिया है और कस्टम ट्रिम जल ही यहां पहुँचने वाली है उसके बाद कुछ पता चलेगा फिलहाल आरपिएफ प्रभारी का कहना है कि इसकी कीमत एक करोड आठ लाग है पकड़ा गया युवक किसके यहां नोखरी कर था है किसका सोना लेकर कहां से जा रहा था इसकी जानकारी जुटाए जा रही है पकड़े गए युवक ने अपना नाम राजु कुमार वर्मा पुत्र मुन्नालाल निवासी नगरिया छाकुर गज लखनव बताया है अगरिया ठाकुर गज बिस्तिक लखनु उत्रप्रदेश प्लेटफॉर्म अर्दोई स्टेशन के प्लेटफॉर्म नंबर पर नियूसेंस करता हुआ करता हुआ जिसको आमने रोता हमारी कियों बढ़ा है और उससे कुस्ताज किया तो इसमें अपना नाम बताव पर रोती बताया है जिस पर उसे हरा 145 रेलिवेर के तहर इसके जरुम से आवबत करा करके उसे गरपतार के गए गए तहा और इसके प्लासी यहने पर इसके फुल्टू बैड से एक आधा अमीर नुमा पितल नुमा लगबक सर अनुमानित चीमत क्या होगी इसके? पत्रूर आठ लाग्ट वजन इसका है तोट नुगराम साथ से लाग्ट एंटरप्राइज एसे ही लेटेस्ट परेपाने के लिए बैल आइकन को क्लिक करें हमारी चैनल को लाइज शेर और सुब्सक्राइब करें धन्यवादी